नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष धनगर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल the Ahilya Dastak. साथियों, लंबे समय से पूरे प्रदेश भर में, विशेषकर उत्तर प्रदेश के अंदर धनगर समाज की मांगें सरकार से जारी हैं, लेकिन लंबे समय से अभी तक इनको न्याय नहीं मिल पाया। हाल ही में उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम, पूर्व डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जी से जो है इस समाज की मुलाकात हुई। इस समाज को पहचानने के लिए तमाम नेता आए, लेकिन उसके बावजूद भी इस समाज की हकीकत को, इस समाज की स्थिति को पहचान ना सके। आखिर कब तक यूं ही चलता रहेगा, कब तक इसी तरह अत्याचार होता रहेगा? साथियों, कहीं ना कहीं ऐसा महसूस होता है कि सरकारें तमाम रहीं, लेकिन उसके बावजूद भी इस समाज के साथ कभी न्याय नहीं हो सका। और आज का ये आलम बन चुका है कि इस समाज ने भी न्याय की उम्मीद ही छोड़ दी है। आज इस समाज को ये लगता है कि जब जब ये लड़ेगा तब तक इसका न्याय मिल पाएगा। अपने हक अधिकारों के लिए हमेशा लड़ना पड़ता है। लंबे समय से संघर्ष करने के बाद भी कोई भी सरकार इसको ठीक तरह से न्याय नहीं दे सकी, लेकिन यूं ही संघर्ष चलता रहेगा तो निश्चित तौर पर एक दिन इस समाज को न्याय मिलेगा। लखनऊ के अंदर हाल ही की बैठक में बहुत सारे धनगर समाज के लोग आए, अधिकारी वर्ग आया और उन्होंने अपने मुद्दे रखे। उत्तर प्रदेश के पूर्व डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा जी ने मुद्दों को सुना भी, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं चीज़ें रह जा रही हैं, क्योंकि भारत सरकार के गजट में पहले से ही ये व्यवस्था दी हुई है कि इस समाज को अनुसूचित जाति का दर्जा पहले से प्राप्त है। लेकिन लगातार मांग ये उठ रही है, मीडिया की तरफ से ये दिखाया जा रहा है कि इस समाज को जो है अब एससी का दर्जा देने की मांग की जा रही है। लेकिन इन दोनों ही चीज़ों में बड़ा फ़र्क है। एससी का दर्जा ये समाज मांग नहीं रहा है, इस समाज को एससी का दर्जा पहले से प्राप्त है भारत सरकार के राजपत्र द्वारा, भारत सरकार के गजट के द्वारा। यानी कि इस समाज के साथ में जिस तरह से भेदभाव हुआ, जिस तरह से अत्याचार हुआ, अन्याय हुआ, विशेष तौर पर हम कहें तो इस समाज के साथ में एक बड़ा अन्याय हो गया। आज़ादी के बाद से आज तक खुले तौर पर, हालांकि समाजवादी पार्टी की सरकार में काफ़ी सारे प्रमाण पत्र बने भी और कैंसिल भी हुए, और इससे पहले भी इस सरकार में भी सर्टिफिकेट बने, कैंसिल हुए, टुंडला से विधायक भी बने। उत्तर प्रदेश के अंदर सांसद भी बने, आगरा लोकसभा सीट से सांसद भी इसी समाज से हैं और इसी के सर्टिफिकेट से हैं। फिरोजाबाद की एक सीट पड़ती है टुंडला विधानसभा, उस विधानसभा से भी विधायक प्रेमपाल धनगर भी इसी सर्टिफिकेट से हैं। लेकिन लगातार ये सिलसिला चलता रहा। हाल ही में विधायक प्रेमपाल धनगर पे भी शिकंजा कसा जा रहा, लेकिन कहीं ना कहीं उनके पीछे इस समाज के वरिष्ठ लोग लगे हुए हैं और यही कारण है कि किसी भी तरह से जो सर्टिफिकेट बने हुए हैं केवल उनको बचाना ही इस समाज आज की स्थिति में कामयाबी समझ रहा है। लेकिन मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूँगा कि आखिर इस समाज का हक अधिकार छिहत्तर सालों से क्यों नहीं मिल पाया? सरकारें तमाम आई और गईं, सर्टिफिकेट बने और कैंसिल हुए। हाल ये बन चुका है कि एक आम आदमी अपने सर्टिफिकेट को अप्लाई करता है तो लेखपाल उसमें रिपोर्ट लगा देता है कि ये जाति पाई ही नहीं जाती, यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार की जातियों की लिस्ट में इस समाज को एससी की सूची में 27 नंबर पर दर्ज किया गया है, लेकिन उसके बावजूद भी लेखपाल ये रिपोर्ट लगा देता है कि ये जाति पाई ही नहीं जाती। कई बार लेखपालों पे एफआईआर भी हुई और हमारी ही टीम के काफ़ी सारे लोगों ने लेखपालों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया, लेकिन लेखपाल के ऊपर जो अधिकारी बैठे हैं, लेखपाल बेबस है। सही मायने में लेखपाल की रिपोर्ट तो ऊपर तक मान्य है, लेकिन लेखपाल पद एक छोटा पद है। कानूनगो, तहसीलदार और एसडीएम ऐसे तमाम बड़े अधिकारी जब तक स्पष्ट रूप से सर्टिफिकेट के लिए अनुमति नहीं देंगे, दिशा निर्देश नहीं देंगे, सही मायने में एक आम आदमी दर दर भटकता रहेगा। साथियों, इस सब को देखने के बाद में कुछ ऐसे बड़े नेताओं ने चुप्पी साध रखी है। विशेषकर मैं बात कर रहा हूं बहन कुमारी मायावती जी की। आखिर इन्होंने 24 के चुनाव में जिस प्रकार से लोकसभा के टिकट दिए, चाहे वो सारिका सिंह बघेल जी के नाम पर हो या हाथरस से हेमबाबू धनगर के नाम पर हो या और भी कुछ टिकट मिलते रहे, लेकिन इन सब के बावजूद भी बहन जी ने अभी तक इस मुद्दे पर अपना मुंह नहीं खोला है। बहुजन समाज के नायक और इस दौर के बहुजन समाज के मसीहा चंद्रशेखर रावण भी इस मामले को लेकर के शांत हैं।
आखिर क्यों शांत हैं और कब तक शांत रहेंगे? क्या इस समाज का केवल वोट लेना चाहते हैं? बहन जी हर मुद्दे पर संघर्ष कर रही हैं, लेकिन इस मुद्दे पर उनका संघर्ष अभी तक जो है सामने नहीं आया। खुल करके बहन जी इस मुद्दे पर बात ही नहीं रखना चाहती। साल 2007 के करीब में, 8 के करीब में मथुरा के अंदर एक बड़ा आंदोलन हुआ था, आप लोगों को याद होगा। निरंजन सिंह धनगर, डीसीबी चेयरमैन मथुरा, जिन्हों, जिन्होंने अपने नेतृत्व में और अपनी पूरी टीम के नेतृत्व में एक बड़े आंदोलन को अंजाम दिया था, जिसमें सैकड़ों लोगों की जेलें हुई, सैकड़ों लोगों पर मुकदमे चलते रहे और खामियाजा ये निकला कि लोगों ने अपनी जेब के पैसे से अब समाज के मुकदमे लड़े। हालांकि जिन लोगों ने संघर्ष किया उस दौर में, उनका नतीजा यह है कि निरंजन सिंह धनगर खुद भी डीसीबी के चेयरमैन हैं, जिला पंचायत सदस्य हैं, बेटा पीयूष धनगर जिला पंचायत सदस्य है, वाइफ शर्मिला धनगर वो भी जिला पंचायत सदस्य हैं। लेकिन सवाल ये खड़ा रहा कि बाकी लोग चुप क्यों रहे? इस देश की आज़ादी में भी ऐसे ही कुछ गद्दार शामिल थे, यानी कि जो पिछड़ा और जो निचले स्तर का तबका था उसने हमेशा कुर्बानियां दी, चाहे वो किसी भी समाज का तबका रहा हो। लेकिन जो मिडिल क्लास का तबका था उसने हमेशा चुप्पी साध रखी। आलम वही है कि अमीरों को कोई फ़र्क नहीं, मिडिल को कोई ज़रूरत नहीं, और निचला आदमी कर क्या सकता है। ये हाल ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। आज इस समाज में भगत सिंह जैसे लोगों की ज़रूरत है। आज लोकतंत्र आ चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी इसका न्याय नहीं मिल पा रहा। बहुजन समाज की तरफ से मैं बहन जी से एक सवाल करता हूं कि बहन जी, आप क्यों नहीं इस समाज को लेकर के आवाज़ उठाती हैं? इस समाज के मुद्दे को लेकर के क्यों आवाज़ नहीं उठाती हैं? केवल टिकट देने से काम नहीं चलेगा, समाज के मुद्दों को हल करना होगा, समाज के सुख दुख में शामिल होना होगा। बहुजन समाज के अंदर जो ये समाज आता है, इसके साथ सबसे ज़्यादा आज अन्याय हो रहा है, क्योंकि यदि किसी भी तरह से इसके प्रमाण पत्र बन गए तो निश्चित तौर पर यह समाज भी तरक्की कर जाएगा। हालांकि आज की डेट में पहले से बहुत बढ़त है, लेकिन अपने संघर्ष की बदौलत। सर्टिफिकेट जिन जिन लोगों के बने, बहुत सारे लोग नौकरियों में आए और एवन क्लास की नौकरियों में भी काफ़ी सारे लोग आए।
लेकिन इन सब के बावजूद भी बहन कुमारी मायावती जी, चंद्रशेखर रावण और तमाम ऐसे बड़े बहुजन समाज के नेता इस समाज की आवाज़ उठाने को तैयार नहीं है। आज़ादी के बाद से आज तक बहुजन समाज के नेताओं ने ठीक प्रकार से धनगर मुद्दे की आवाज़ को नहीं उठाई। आखिर क्यों नहीं उठाई? आप लोग साथियों इस मुद्दे को लेकर के क्या सोचते हैं? और हाल ही में जो लखनऊ के अंदर अभी बैठक हुई, मैं उसमें नहीं जा पाया, लेकिन मेरी कोशिश रही कि मैं किसी भी तरह से पहुंचता। हर जगह कहीं ना कहीं मैं नहीं पहुंच पाता हूं, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। साथियों इस पूरे मामले को लेकर के आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।